आप सेम कस्टमर को ज्यादा मटेरियल बेच पाएंगे, जिसमें आपको होने वाला profit, ऑपरेटिंग कॉस्ट कम होगा और profit मार्जिन बढ़ जाएगा। हमारे business में जितना रेवेन्यू जनरेट होगा उसके हिसाब से हम आपको परसेंटेज पे करेंगे। अच्छा ग्रॉस profit होने के बाद भी हमें नेट profit कम हो जाता है। तो हमें करना क्या है? हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है dr. amit maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है और पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी और डीलरशिप शोरूम है। हम अपने business में sales का वॉल्यूम कैसे बढ़ाते हैं, profit कैसे बढ़ाते हैं, इस विषय पर आज हम बात करने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे हमारे शोरूम्स, डीलर्स और फ्रेंचाइजी हमसे ये पूछते रहते हैं कि सर और टेक्निक्स बताओ जिससे हम profit बढ़ा सकें। तो आज वही टेक्निक मैं आपको बताने वाला हूं जो प्रूवन हम हमारी कंपनी में और जिन जिन कंपनी में मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम एंड वर्कशॉप्स होते हैं उनमें हम इंप्लीमेंट कराते हैं। तो 11 में से कुछ ना कुछ ऐसे पॉइंट जरूर होंगे जो आपके business में sales को बढ़ाने के लिए, profit वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करेंगे। तो बात करते हैं profit बढ़ाने के 11 तरीके। सबसे पहली बात, बंडल सेलिंग। सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपके पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं तो कुछ इस तरह का बंडल डिजाइन करें जिसमें बहुत सारे प्रोडक्ट्स को जोड़कर आप एक कॉम्बो डिजाइन कर दें, जिसकी वजह से जब कस्टमर एक तरह के प्रोडक्ट को खरीदने के लिए तैयार होता है तो वहां पर वो बहुत सारे प्रोडक्ट खरीद लेता है। जैसे आप देखिए लैपटॉप सेलिंग के जो शोरूम्स होते हैं ना, वहाँ पर क्लीनिंग की पूरी एक किट होती है। जैसे वो आपको कीपैड का एक कवर देते हैं, आपको लैपटॉप का एक कवर देते हैं, स्क्रीन गार्ड देते हैं, साथ में क्लीनिंग ब्रश देते हैं, क्लीनिंग लिक्विड देते हैं। मतलब उन्होंने क्या किया हुआ कि डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स का एक बंडल डिजाइन कर दिया और उस बंडल के माध्यम से वो एक प्रोडक्ट की सेलिंग के बिहाफ पर कई सारे प्रोडक्ट एक बार में इकट्ठे भेज देते हैं। आप देखिए बहुत सारे लोगों ने अपनी शॉप्स पर बहुत सारे प्रोडक्ट्स को गिफ्टिंग के रूप में कन्वर्ट कर दिया है। जैसे, अ, चॉकलेट है, कोल्ड ड्रिंक है, केक है, पेस्ट्री है। उन्होंने क्या किया, एक बंडल डिजाइन किया और उस बंडल में उन सभी चीज़ों को एक साथ इकट्ठा किया और उसका एक एमआरपी प्राइस डिसाइड कर दिया और कुछ डिस्काउंट भी दे दिया। तो कस्टमर को लगता है कि मैं बहुत सारी चीज़ें भी ले रहा हूँ और अलग-अलग तरह की चीज़ों से मेरा जो गिफ्ट पैक है वो पूरा भी हो जाता है। तो एक एग्जाम्पल है, आप देखिए आपके business में किस तरह का बंडल आप डिजाइन कर सकते हैं जिससे आप अपने sales को, वॉल्यूम को बढ़ा सकें और profit को इंक्रीज कर सकें। साथ स्टार्ट क्रॉस सेलिंग। अब ये क्रॉस सेलिंग क्या होता है? क्रॉस सेलिंग भी बंडल सेलिंग से मिलता जुलता एक कॉन्सेप्ट है, लेकिन इसमें थोड़ा डिफरेंशिएशन क्या है कि एक कंज्यूमर जब एक तरह के प्रोडक्ट को लेने आता है तो उस प्रोडक्ट से संबंधित दूसरा प्रोडक्ट हम उसको वहां पर ऑफर कर देते हैं। जैसे आपने देखा होगा मोबाइल शॉप पर क्रॉस सेलिंग का बहुत अधिक इस्तेमाल होता है। जैसे जब आप मोबाइल फ़ोन खरीदते हैं तो वो आपको डिफरेंट तरीके के कार्ड्स खरीदने के लिए बात करते हैं, आपसे इंश्योरेंस खरीदने के लिए बात करते हैं, आपसे टफन ग्लास खरीदने के लिए बात करते हैं, आपसे मोबाइल की एक्सेसरीज के बारे में बात करते हैं। इसका मतलब वहाँ पर मोबाइल सेलिंग एक प्रोडक्ट है, लेकिन उसके बिहाफ पर जो दूसरे प्रोडक्ट्स आपको सेल करते हैं वो सारे क्रॉस सेलिंग के पार्ट हैं। तो आप क्रॉस सेलिंग का इस्तेमाल करके भी आसानी से अपने business में अपनी sales को बढ़ा सकते हैं। एक एग्जांपल और देता हूं। मान लीजिए आप जेंट्स वेयर के शोरूम पर जाते हैं और आप फॉर्मल वेयर वहां पर खरीदते हैं। आपने खरीदा एक सूट और एक पैंट, सूट सेट आपने खरीदा, तो उन्होंने आपको ऑफर किया कि सर इसके कॉम्बिनेशन में हमारे पास एक बेटर शर्ट भी है, वो भी आप ज़रूर खरीदें। जैसे ही आपने शर्ट की तरफ ध्यान दिया, उन्होंने आपको ऑफर कर दिया कि मेरे पास एक कॉम्बो सेट है जिसमें आपका टाई भी है, कफलिंक्स भी है और पॉकेट स्क्वायर भी है। तो इससे क्या हुआ, क्रॉस सेलिंग भी हो गई और बंडल सेलिंग भी हो गई और ऑटोमेटिकली एक ही कंज्यूमर से sales के वॉल्यूम को बढ़ा लिया, जिससे सूट के अलावा बाकी प्रोडक्ट से मिलने वाला profit भी उनको एक्स्ट्रा मिल गया। नेक्स्ट जो है स्टार्ट अप सेलिंग। एक बार आपका कस्टमर किसी भी प्रोडक्ट को लेकर अपना माइंडसेट बना लेना कि मुझे ये प्रोडक्ट खरीदना है, तो जो सेल्समैन होता है बड़ा एक्सपर्ट होता है, वो उसको देखने के बाद समझ जाता है कि भाई इसने इस तरह के प्रोडक्ट को खरीदने का माइंडसेट बना लिया है। अब धीरे धीरे वो आपको उसके सारे फीचर्स गिनाने के साथ साथ उससे ऊपर मॉडल का जो प्रोडक्ट है उसके फीचर्स भी बताना शुरू कर देता है। फॉर एग्जाम्पल, आप एप्पल का 14 मोबाइल फ़ोन लेने गए हैं, उसने 14 के फीचर्स तो आपको बताए, उसने कहा सर अगर आप सिर्फ 10,000 एक्स्ट्रा देते हैं तो आपको प्रो मैक्स मिल जाएगा और प्रो मैक्स का साइज़ बड़ा है, प्रो मैक्स में एक्स्ट्रा फीचर है। उसके बाद जैसे ही आपने प्रो मैक्स के लिए अपना माइंडसेट बनाया, वो कहेगा सर 128 या 256 जीबी, सिर्फ अगर 15,000 रुपये आप और एक्स्ट्रा देते हैं तो 256 जीबी आपको मिल जाएगा, जबकि 128 आपको इस रेट में मिल रहा है। मतलब कहने का ये है कि एक बार जब कंज्यूमर एक तरह के प्रोडक्ट को एक बजट पर खरीदने के लिए तैयार हो जाता है तो सेल्समैन उसको अपग्रेड करके नेक्स्ट लेवल के प्रोडक्ट पर लेकर जाता है। इसी को अप सेलिंग कहते हैं। फ्रेंड, जैसे आपने गाड़ियों में देखा होगा, गाड़ी का बेस मॉडल देखने के बाद जब आप मन बना लेते हैं कि मुझे खरीदना है, तो उससे एक्स्ट्रा फीचर और एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा एडवांटेजेस के आधार पर सेकंड मॉडल या टॉप मॉडल सेल करने का प्रयास करता है। इसी को अप सेलिंग कहते हैं। जैसे कॉम्बो पैक्स होते हैं कि भाई ये जो कॉम्बो पैक है वो इतने का है, लेकिन अगर आप सिर्फ 10% एक्स्ट्रा देते हैं तो आपको 30% मटेरियल एक्स्ट्रा मिल जाएगा। तो ये आपको देखना है कि किस तरह से आप अपने business में अप सेलिंग का कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं। Next, increase ticket price. अभी बहुत सारे बिजनेसेस में देखा गया है कि एक प्रोडक्ट को लेकर उनके पास एक पर्टिकुलर टिकट प्राइस है, तो वो क्या करते हैं, फॉर एग्जाम्पल उनके पास हंड्रेड रुपी का एक प्रोडक्ट है, तो हंड्रेड रुपी के प्रोडक्ट के कंपैरेटिवली वो इस तरह की पैकेजिंग करते हैं कि वहाँ पे टिकट प्राइस बढ़ जाता है। जैसे मान लीजिए हंड्रेड ग्राम, फाइव हंड्रेड ग्राम लेते हैं तो फोर फिफ्टी का है, वन के जी लेते हैं या वन थाउजेंड ग्राम लेते हैं तो उसका रेट हो जाता है नौ सौ रुपये। मतलब वो बताते हैं कि यहाँ पर आपका जो profit रेशियो है ना वो बढ़ता जा रहा है। लेकिन एक तरह से डिस्काउंट ऑफरिंग होती है जहां पर हम टिकट प्राइस बढ़ाकर कंज्यूमर के साथ लो परसेंटेज ऑफ मार्जिन पर अपने profit वॉल्यूम को बढ़ा लेते हैं। नेक्स्ट, चेंज ऑपरेटिंग कॉस्ट। ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी business को लेकर। और उसमें क्या ऑपरेटिंग कॉस्ट में क्या आता है, gross profit and net profit. इसको थोड़ा सा समझना बहुत जरूरी है। मान लीजिए आपके एक प्रोडक्ट का जो सेलिंग प्राइस है वो वन थाउजेंड रुपी है और यहां पर आपको प्रोडक्ट में जो ग्रॉस profit होता है वो तीन सौ रुपये है, मतलब थर्टी परसेंट का आपको मार्जिन होता है। लेकिन थर्टी परसेंट का जो मार्जिन है ना वो तो ग्रॉस profit है। उस business को रन करने के लिए आपके पास बहुत सारे ऑपरेटिंग खर्चे हैं, जैसे शॉप का रेंट है, इलेक्ट्रिसिटी है, स्टाफ सैलरी है, कमीशन है और बहुत सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा वो खर्चे जो कई बार दिखाई नहीं देते, जैसे अकाउंटेंट की सैलरी है, ठीक है ना, अकाउंट्स आप अकाउंट्स अपना मेंटेन कराते हैं उसका खर्चा है, और रिटर्न फाइल करते हैं उसका खर्चा है। बहुत सारे ऐसे खर्चे हैं जो एक business में होते हैं। तो आपको क्या करना है, जो आपका ग्रॉस profit और नेट profit के बीच का जो डिफरेंस है, मान लीजिए नेट profit आपका आता है हंड्रेड रुपी, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है, टू हंड्रेड रुपी, मतलब उस business को चलाने पर दो सौ रुपये का आपका खर्चा आ रहा है। तो आपको क्या करना है, इस ऑपरेटिंग कॉस्ट को रिड्यूस करना है। और ऑपरेटिंग कॉस्ट को रिड्यूस करने के बहुत सारे तरीके हैं, जैसे आप बल्क बाइंग कर लेते हैं, या आप material raw material on cash payment खरीदते हैं तो उसको आपको डिस्काउंट मिलता है, जिसकी वजह से आपका ऑपरेटिंग कॉस्ट कम हो जाता है। इसके अलावा आपने ये भी देखना है कि कम नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ में ज़्यादा प्रोडक्टिविटी कैसे निकाल सकते हैं ताकि आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट कम हो। आपको ये भी देखना है कि किस तरह से आप इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन को कम कर सकते हैं, जर्नल एक्सपेंसेस को कम कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपका जो नेट profit है वो बढ़ जाएगा। तो नेट profit बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली business भी बढ़ेगा। Next, low cost marketing. Friends, कई बार ये देखा गया है कि किसी भी business में ऑपरेटिंग कॉस्ट में ना एडवर्टीजमेंट का एक बहुत बड़ा कॉस्ट चला जाता है, जिसकी वजह से अच्छा ग्रॉस profit होने के बाद भी हमें नेट profit कम हो जाता है। तो हमें करना क्या है, हमें marketing की ऐसी स्ट्रेटेजी डिजाइन करनी है जिसमें लो कॉस्ट आए। जैसे आप सोशल मीडिया प्रमोशन के जरिए marketing कर सकते हैं, जैसे आप फ्रीलांसर्स लोगों से भी marketing करा सकते हैं। आप फ्रीलांसर अपॉइंट कर सकते हैं कि भाई हमारे business में जितना रेवेन्यू जनरेट होगा उसके हिसाब से हम आपको परसेंटेज पे करेंगे। या आप इन्फ्लुएंसर्स के जरिए भी marketing करा सकते हैं। अब इन्फ्लुएंसर ने एक बार किसी भी प्रोडक्ट की marketing करने के लिए पैसे लिए हैं, पर वो वीडियो लगातार चलता जा रहा है, सालों साल वो आपको रेवेन्यू दे रहा है। तो आप लो कॉस्ट marketing पर फोकस करें ताकि आपके business की ऑपरेटिंग कॉस्ट कम हो और ग्रॉस profit और नेट profit का डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो, ज़्यादा नेट profit आप कमाएं, ये समझना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट आप क्या कर सकते हैं, आप कमीशन एजेंट्स के साथ मिलकर काम कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, sales लाने के लिए ना दो तरह के marketing एग्जीक्यूटिव हैं। एक है paid salary based marketing executive, जिसने आप जिसको आपने हायर किया हुआ अपनी कंपनी में, आप पर मंथ सैलरी पे कर रहे हैं, business आए या ना आए आपका खर्चा होना ही होना है। दूसरा है कमीशन एजेंट। और कमीशन एजेंट का मतलब क्या है कि आपने लोगों को अपॉइंट किया और ये कहा कि भाई अगर आप जो आपके बिहाफ पर जो मेरे पास सेल आएगी उस पर अब मैं कमीशन ऑफ सेल आपको देने वाला हूँ, मतलब sales एजेंट ऑन कमीशन हो जाएंगे, तो आपका एक तरह का ऑपरेटिंग कॉस्ट कम होगा और profit मार्जिन बढ़ जाएगा। और यहाँ पर अश्योरेंस ऑफ सेल भी हो जाती है, भाई सेल होगी तो आपको कमीशन देना है, नहीं होगी तो नहीं देना है। हमारी कंपनी में भी बहुत सारे एसोसिएट पार्टनर हैं जो कमीशन ऑन sales हैं, है ना, तो ये भी एक तरीका है। Reduce cost of customer acquisition, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। फ्रेंड्स, कस्टमर को एक्वायर करने के लिए ना हमारी बहुत बड़ी कॉस्ट लगती है। अब आपको लगेगा कि कस्टमर को एक्वायर करने के लिए क्या कॉस्ट कह रहे हैं। फ्रेंड्स, आपने प्राइम लोकेशन पर शोरूम बनाया, शॉप बनाया, अपना स्टोर बनाया, क्यों बनाया? ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको देख सकें। वहाँ पर आपने बहुत बढ़िया बोर्ड लगाया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके एडवर्टीजमेंट को देखें और आपकी तरफ अट्रैक्ट हों। तो आपको देखना है कि कौन-कौन सी ऐसी कॉस्ट हैं जो कस्टमर को एक्वायर करने के लिए आप खर्च कर रहे हैं। जैसे मैं एक एग्जाम्पल के रूप में आपको बताता हूँ, जैसे प्रिंटेड कैटलॉग जो है, हमारी कंपनी में प्रिंटेड कैटलॉग की जो वैल्यू है वो नब्बे रुपये से लेकर एक सौ तीस रुपये तक का कैटलॉग है।
अगर हम marketing एग्जीक्यूटिव को प्रिंटेड कैटलॉग देते हैं और वो कंज्यूमर के यहाँ जाके उसको रिप्रेजेंट करते हैं, तो एक कंज्यूमर को केवल अपने प्रोडक्ट को दिखाने के लिए 90 से 130 रुपए की कॉस्ट आती है। लेकिन हमने क्या किया, कोविड के बाद में उसको डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया, उसका पीडीएफ कैटलॉग बना लिया। अब कस्टमर को पीडीएफ कैटलॉग देते हैं तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जो 90 रुपए से लेकर 130 रुपए कॉस्ट कस्टमर की आ रही थी, अब वो जीरो हो गई, है ना। तो आपको ये देखना है कि कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जिससे आप कस्टमर की एक्विजिशन की कॉस्ट को कम कर सकते हैं। अगर customer acquisition कॉस्ट कम होगी तो आप सही तरीके से profit वॉल्यूम को बढ़ा पाएंगे। नेक्स्ट, <clears throat> परफॉर्मेंस marketing. आज बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स ना परफॉर्मेंस marketing के आधार पर काम कर रहे हैं। आज बहुत सारे फ्रीलांसर भी परफॉर्मेंस marketing के आधार पर काम कर रहे हैं। जैसे लीड जनरेशन, एक तरीका होता है कि हमने एडवर्टाइजमेंट किया है और बहुत सारी लीड जनरेट हो रही हैं। एक तरीका क्या है कि जो लीड जनरेट हो रही है, हम नंबर ऑफ लीड्स के हिसाब से जो परफॉर्मेंस marketing हमारी कर रहे हैं, हम उनको पे कर रहे हैं। तो एक राइट तरीका है अपने कॉस्ट को घटाने का, अपने profit वॉल्यूम और sales को बढ़ाने का। Next, customer retention. फ्रेंड्स ध्यान रखिए, एक बार कस्टमर को अपने शोरूम, अपने शॉप, अपने स्टोर पर लाने की एक बहुत बड़ी कॉस्ट होती है, और एक बार जो आपने कॉस्ट पे कर दी उसके बाद अगर उस कस्टमर को रिटेन कर पाएंगे तो समझ लीजिए वो कस्टमर आपसे मल्टीपल टाइम चीज़ों को खरीदेगा, और मल्टीपल टाइम चीज़ों को खरीदेगा तो हर बार खरीदने पर कॉस्ट ऑफ customer acquisition नहीं लगेगी आपकी। और अगर आपका कस्टमर एक बार रिटेंशन में आ जाए तो वो जब वो बार बार चीज़ें खरीदेगा तो जीरो कॉस्ट पर, मतलब उसकी रिटेंशन की जीरो कॉस्ट पर आप सेम कस्टमर को ज़्यादा मेटेरियल बेच पाएंगे, जिसमें आपको होने वाला profit कंपैरेटिवली ज़्यादा होगा। और कंपैरेटिवली ज़्यादा का मतलब क्या है, हर बार जो एक्विजिशन की कॉस्ट जा रही थी वो नहीं जाएगी। जैसे मैंने एग्जांपल बताया, हमने हमारे कस्टमर को एक कैटलॉग दिया, वो नब्बे रुपये से लेके एक सौ तीस रुपये का है। उसने एक बार प्रोडक्ट ले लिया तब भी हमारी कॉस्ट ये थी। फिर वो कस्टमर हमारे पास रिटेन रहा, जैसे उसने पहले मॉडुलर किचन बनवाया, फिर जब उसने अप्लाइंसेज लिए तो दोबारा हमें कैटलॉग नहीं देना पड़ा ना, उसने हमसे फिर अप्लाइंसेज लिए, फिर उसने हमसे बाथरूम वैनिटी ली, फिर उसने हमसे वार्डरोब ली। कहने का मतलब एक कस्टमर को जब हम रिटेन रखते हैं और वो मल्टीपल टाइम बाय करता है तो हमारी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन नहीं होती, जिसकी वजह से हमारा profit वॉल्यूम बढ़ जाता है। Next, create recurring demand. आपको क्या करना है, कुछ ऐसे प्रोडक्ट अपनी कंपनी में इंट्रोड्यूस करने हैं जिनकी डिमांड मार्केट में रेगुलर रहती है। जैसे मान लीजिए आप एफएमसीजी इंडस्ट्री में हैं तो आपको पता है कि आटा, चावल, चीनी, दाल, ये वो प्रोडक्ट्स हैं, इनकी रेगुलर डिमांड रहेगी। या जैसे टूथपेस्ट, ऑयल, तो वो चीज़ें उनकी रेगुलर डिमांड मार्केट में होती है। उस तरह के प्रोडक्ट्स को रेगुलर आप अपनी कंपनी में इंट्रोड्यूस करते जाएं, जिससे आपके पास नया सेगमेंट ऑफ प्रोडक्ट आने के साथ साथ रिटेंशन ऑफ कस्टमर बढ़ेगी और आपका sales का profit भी बढ़ने लग जाएगा, क्योंकि आपको बार बार customer acquisition पे पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो फ्रेंड्स ये थे वो ऐसे ग्यारह तरीके जिनका इस्तेमाल हम हमारी इंडस्ट्री में करते हैं, हमारी कंपनी में करते हैं, और जिन जिन कंपनीज में मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम एंड वर्कशॉप्स होती हैं वो कंपनीज भी इसी तरह के मेथड्स का इस्तेमाल करके अपने business को आगे बढ़ाती हैं।
इसके अलावा business से रिलेटेड आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप ढूंढ रहे हैं एक नई business अपॉर्चुनिटी तो मेटास ओवरसीज लिमिटेड का ब्रांड मेटास लाइफस्टाइल आपको ऑफर करता है फ्रेंचाइजी शोरूम या डीलरशिप शोरूम। उसकी जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए नंबर पर ज़रूर कॉल करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr. amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।